जैवलीन थ्रो में नीर चोपड़ा की शांदार शुरुआत होई है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पहली कोशिश में 86.6 मीटर की दूरी पर उन्होंने थ्रोफेका है क्वालिफिकेशन के लिए उन्हें 83.5 मीटर थ्रोफेकना था लेकिन इससे कहीं आगे बढ़का 86.6 म मीटर की दूरी पर उन्होंने थ्रोफेका है इसे के साथ भारत की उमीदे जो है वो उनसे जगिने लगी है साथ अगस्त को अब सीधे फाइनल खेलेंगे नीरज तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं उलम्पिक से एक बड़ी खबर निकल कर आई सामने जैवलीन थ्रो मे भी हिंदोस्तान की उमीद बरकरार है जैवलीन थ्रो में नीरज चोपडा की शुर्वात बहुत शांदार रही है पहली ही कोशिश में 86.6 मीटर की दूरी पर उन्होंने थ्रोफेका है वालिफिकेशन के लिए जबकि जो टागेट था वो 83.5 मीटर का रखा गया था और यह नीरज चोपडा ने बहतरीन प्रदर्शन आज करते हुए भारत की उमीदे जगाई है सीधे फाइनल में प्रवेश किया है साथ अगस्त को फाइनल मुकाबरा खेलेंगे